हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल ट्रेडर जोन में। आज हम बात करने वाले हैं suzlon एनर्जी के बारे में। कई लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा है suzlon एनर्जी में गिरावट क्यों हो रही है और क्या हम सेल करके एग्जिट हो जाएं, और जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए, और जो गिरावट हो रही है कहाँ तक जा सकती है। इन सभी सवालों का जवाब हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स, और इसके रिलेटेड क्या news निकल कर आई है वो भी हम बात करेंगे। उससे पहले एक रिमाइंडर देना चाहता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले तो हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। इसने क्लोजिंग दी है सेवन रुपीज़ फाइव पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो zero point seven zero percent की गिरावट देखने को मिल रही है। एक लगातार बड़ी रैली देखने के बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। आगे हमें क्या करना चाहिए वो भी हम आगे बात करेंगे। ये ओपन हुआ था सेवन रुपीज़ फिफ्टीन पैसे, ये हाई लगाया सेवन रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे और ये लो लगाया सेवन रुपीज़। जैसे मार्केट में news निकल कर आ रही है friend, coal related, power related, solar energy के रिलेटेड कि इंडिया में आने वाले समय में पावर शॉर्टेज हो सकता है और उसके चलते मुझे लगता है suzlon एनर्जी में दोबारा से एक बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। हम चार्ट पर भी बात करेंगे कि कैसा परफॉर्मेंस हो सकता है। उससे पहले हम एनएसई के वेबसाइट पे देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ आप देख सकते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड है four crore thirty seven lakhs ninety thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है two crore thirty one lakhs three thousand की। अगर हम परसेंटेज में देखें तो fifty two point seven six percent की बहुत ही अच्छी मात्रा में डिलीवरी उठाई गई है। चलिए अब हम बीएसई पर भी देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore seventeen lakhs ninety one thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है forty six lakhs seventy seven thousand की। परसेंटेज में देखें तो thirty nine point six seven percent की डिलीवरी उठाई गई है। कई लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा है कि सेवन रुपीज़ का लेवल क्या सही लेवल है बाइंग करने के लिए। तो मुझे लगता है फ्रेंड्स, अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का है तो सेवन रुपीज़ एक अच्छा लेवल है, आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। चलिए प्राइवेट लेवल भी देख लेते हैं, इसके सपोर्ट और रेसिस्टेंस को भी देख लेते हैं। अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तो फर्स्ट रेसिस्टेंस रहेगा सेवन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे और सेकेंड रेसिस्टेंस रहेगा सेवन रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे और ऊपर जाएगा तो सेवन रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे इसका थर्ड रेसिस्टेंस रहेगा। और अगर ये टूटता है यानी कि नीचे की तरफ आता है तो फर्स्ट सपोर्ट रहेगा सिक्स रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे, सेकेंड सपोर्ट रहेगा सिक्स रुपीज़ एटी फाइव पैसे और थर्ड सपोर्ट रहेगा सिक्स रुपीज़ सेवेंटी पैसे। चलिए अब हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। अगर हम वन मंथ का एवरेज देखें तो सिक्स करोड़ है, वन वीक का एवरेज एट करोड़ और वेडनेसडे इसमें सिक्स करोड़ का वॉल्यूम था और थर्सडे सिक्स करोड़ का। लगातार वॉल्यूम में गिरावट हो रही है। इसके पीछे कारण है सभी रिटेल इन्वेस्टर्स पैनिक होकर एग्जिट हो रहे हैं, जिसकी वजह से प्राइस में भी गिरावट देखने को मिल रही है। चलिए अब हम चार्ट पे डिस्कस कर लेते हैं कैसा परफॉर्मेंस है। एक अच्छी रैली दिखाने के बाद suzlon एनर्जी में पिछले तीन दिन से गिरावट देखने को मिल रही है।
अगर हम कैंडल स्टडी करें तो दोबारा से ये बाउंस बैक हो सकता है। सेवन रुपीज़ का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मुझे लगता है कि सेवन रुपीज़ को ये ब्रेक नहीं कर पाएगा और रिवर्स होकर ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि लगातार रेड कैंडल छोटे होते जा रहे हैं और मुझे लगता है यहाँ से एक ट्रेंड रिवर्सल आ सकता है और दोबारा से एक ग्रीन कैंडल बनाता हुआ दिख सकता है। अगर हम एमएसीडी के बारे में बात करें तो एमएसीडी अभी नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है और आरएसआई भी न्यूट्रल इंडिकेट कर रहा है और विलियम परसेंटेज ना ओवरसोल्ड ना ओवरबॉट की जोन में है। अगर हम वीवैप पर नोटिस करें तो अभी वीवैप का बार अभी ग्रीन इंडिकेट कर रहा है फ्रेंड्स, तो ये पॉजिटिव इंडिकेशन है कि यहाँ से दोबारा से एक तेज़ी आने की संभावना है। जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहा है मैं उन्हें सजेस्ट करूँगा कि सेवन रुपीज़ का भी एक अच्छा लेवल है, आप सेवन रुपीज़ पर बाई कर सकते हैं। और जब भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो एसआईपी में इन्वेस्ट कीजिए, यानी कि थर्टी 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 परसेंट में स्प्लिट कर कर इन्वेस्ट कीजिए ताकि आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिले। कई लोगों ने 750, 775 पर भी बाइंग करके रखा है, उन्हें क्या करना चाहिए? उन सभी शेयर होल्डर्स को मैं सजेस्ट करूँगा कि होल्ड करके चलिए, आपको दोबारा से तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि जिस तरह के न्यूज़ेस निकल कर आ रहे हैं कि आने वाले समय में बिजली की कमी हो सकती है और ज़्यादातर लोग सोलर एनर्जी पर डिपेंडेंट हो गए, तो उसके चलते आपको इसका target five years down the line double होता हुआ भी दिख सकता है। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ दोबारा से ये news, power stock rally amid energy crisis in India. आपने कई पावर रिलेटेड स्टॉक्स को देखा है एक बड़ी रैली कर चुके हैं, क्योंकि इंडिया में पावर की कमी होने वाली है, जिसे एनालाइज करते हुए कई एक्सपर्ट ने पावर स्टॉक्स बाई कर कर रख लिए हैं, क्योंकि उनका एक्सपेक्टेशन है कि ये एक बड़ी रैली करेंगे क्योंकि इनका डिमांड बढ़ने वाला है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूँ फ्रेंड्स, suzlon एनर्जी कोई लोकल कंपनी नहीं है, ये इंटरनेशनल कंपनी है। कई कंट्रीज़ में इनकी मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई है, जिसके चलते आपको दोबारा से suzlon एनर्जी का शेयर एक डबल डिजिट में जाता हुआ दिख सकता है। इसके लिए आपको पेशेंस रखना होगा। और सभी रिटेल इन्वेस्टर्स को मैं सजेस्ट करना चाहता हूँ कि पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, जब तक ये सेवन रुपीज़ के ऊपर है आप सेफ है। इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव दिखा तो लाइक कर कर इनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले।